दोस्तों आप सी के चैनल में आपका स्वागत है आज हम ये खुबशुरा सा बेबी स्वाटर बनाएंगे इसकी लंबाई 10 इंच चोड़ाई लगबक 8 इंच और रेग्रान कटिंग सड़े 5 इंच है ये नियू बान बेबी के दिये है सुरसा स्वाटर जिसे मैं दो पार्ट में अपलोड करूँगी फर्स पार्ट में मैं नीचे तक हिसा अपलोड करूँगी और दूसरे पार्ट में हम रेग्रान कटिंग बनाएंगे तो चदिये फ्रेंट्स हम स्वाटर बनाते हैं से पहले हम दस नंबर की सलाई लेंगे उनको डबल फोल्ड करेंगे और 119 फंदे डालेंगे अब हम सभी फंदों को सीधा बुनेंगे पहले लाइन में मैंने सभी फंदों को सीधा बुन लिया और दूसरी लाइन में भी सभी फंदों को स्लिप किया और सभी फंदों को सीधा बुन लिया अब लास्ट फंदा है तो उसे हम उल्टा बुन लेंगे तो हमने दो लाइन कंप्लेट कर लिया अब हम फिर सामने की पहले फंदे को ऐसे नीट वाइस स्लिप करेंगे और दूसरे फंदे को पर्ल वाइस को फिर से देखिए जैसे हम सीधा बुनते हैं इस तरह स्लाई जालेंगे और इसे स्लिप करेंगे हमें बुर्ना नहीं है और दूसरे फंदे को जैसे हम उल्टा बुनते हैं ऐसी चाहिए जालेंगे और इसे स्लिप कर लेंगे अब 5 फंदो को सीधा बुनेंगे एक दो तिन चार पाँच तो पाँच फंदो को सीधा बुना दो फंदों को slip किया यानि हो गए साथ फंदे और आठ फंदे को भी हम ऐसे परल वाइज को सिधा बूनेंगे क्योंकि बॉर्डर हम सीधा सीधा बुनके बना रहा है तो मैं सबी फंदे सीधे बुन लेती हूं और लास्ट के आठ फंदे जैसे हमने इस साइड में बटन पत्ति जाला है उसी तरह हमारा इस साइड भी बटन पत्ति बनेगा तो सारे फंदे मैं बुन देती हूं लास्ट के आठ फंदों को छोड़ गए देखिए फ्रैंट्स अब लास्ट के आठ फंदे बचे हैं तो आठ फंदे को ऐसे परल वाइज हम हम स्लिप कर लेंगे पाँच फंदों को हम सीधा बनेंगे एक दो तीन चार पाँच और दो फंदे बचे हैं तो पहले फंदे को हम स्लिप कर देंगे और लास्ट फंदे को सीधा बनेगे तो ये हमने तीसा लाइन कंप्रिट कर दिया अब हम रोंग ज्यरे हमारा चॉथा लाइन है तो पहले फन्दे को हम Slip करेंगे और देखिए ये हमने जो फन्दा Slip किया था इसे हम उल्टा बुने के अब उन दूसरी और करेंगे और पांच फंदे सीधे अब उन अपनी और करेंगे देखिए ये फंदा हमारा आठवा फंदा है जिसे हमने slip किया था तो इसे उल्टा पुन लेंगे उन दूसरी और अब बीच के सभी फंदे हम सीधे पुनेगे क्योंकि बॉर्डर हम सीधा सीधा बुनके बना रहे हैं तो दोनों तरब से हमें बीच के फंदे सीधे बुनने होंगे सब भी फंदे मैं सीधे बुन ले रही हूं और लास्ट के आठ फंदों को आपको दिखाऊंगे देखिए फ्रेंड्स अब ये लास्ट के आठ फंदे बचे हैं तो ये फंदा हमने स्लिप किया था तो उन अपनी और करेंगे और इसे उल्टा बुननेगे अब उन दूसरी और करेंगे पांच फंदे हमने सीधे बुने थे तो उन्हें हम रांग साइट से भी सीधा बुन लेंगे तो देखिए ये फंदा हमने स्लिप किया था तो उन अपनी और करेंगे इसे उल्टा बुनेंगे और लास्ट फंदे को उल्टा अब देखिए फ्रेंड्स हम सामने की तरफ हैं तो अब हम हमें इसमें बटन होल बनाना है तो पहले फंदे को हम ऐसे नीट वाइस स्लिप कर रहे हैं और दूसरे फंदे को परल वाइस स्लिप कर रहे हैं दो फंदा हम स्लिप कर ले रहे हैं तो अब हम दो फंदा सीधा बु दो को लिया और यहां देखिए उन अपनी तरफ है यानि यहां हम जाली डाल लाएं और जाली डालते हुए दो का एक कर लिया तो ये हमारा बटन होल बन गया अगला फंदा सीधार और ये फंदा हम हर सीधी लाइन में शिप कर रहे हैं तो इसे हम पर्ल वाइस शिप कर लें अब 6 फंदो को हम सीधा बुल लेंगे सभी फंदो को सीधा बुल लेंगे और दूसरे बटन पत्ती तक आएंगे अब देखिए friends, last के 8 फंदे बचे हैं तो 8 में फंदे को हम pearl wise slip करेंगे 5 फंदो को सीधा बुलेंगे अब देखिए, ये last में 2 फंदे बचे हैं तो दूसरे फंदे को हम slip करेंगे ऐसे पर्ल वाइस और लास्ट फंदे को सीधा बुनेंगे और रॉंग साइट से पहले फंदे को slip करेंगे अब दूसरा फंदा slip किया हुआ फंदा है तो इसे हम उल्टा बुनेंगे और बीच के 5 फंदों को हम सीधा बुनेंगे 8 फंदों में हमारा बटन पड़ती है बीच के 5 फंदों को हम सीधा बुनेंगे और देखिए ये हमारा slip किया हुआ फंदा है तो इसे हम उल्टा बुनेंगे और बीच के सभी फंदों को सीधा देखिए friends हम फिर बटन पर्टी के पास हैं तो उन अपनी और करेंगे ये देखिए slip किया हुआ फंदा है तो इसे उल्टा बुनेंगे उन दूसरी और बीच के पांच फंदे सीधे देखिए यहाँ पे हमने बटन होल बनाया था ये जाली वाला फंदा इसे भी हम सीधा बुनेंगे तो पांच फंदों को हमने सीधा बुन या देखिए ये बटन होल हमारा दिखाई दे रहा है अब उन अपनी और करेंगे ये slip किया हुआ फंदा है तो इसे उल्टा बुनेंगे और लास्ट फंदे को भी हम उल्टा बुनेंगे अब फिर ये हम अपना बटन पत्ती बना लेंगे पहले फंदे को नीट वाई slip करेंगे दूसरे फंदे को पल वाई slip करेंगे फिर पांच फंदों को सीधा बुनेंगे और उसके बाद ये देखिए ये फंदा जिसे हम slip करते आ रहे हैं तो इसको हम slip कर लेंगे अब यहां से हम अपना secondary color attach करेंगे क्योंकि अब हम अपना design बनाएंगे देखिए हम दसी नंबर की सलाई से पूरा sweater बनाएंगे यहां पे हम अपना secondary color attach करेंगे तो हमने अपना second color attach कर लिया अब हम तीन फंदों को सीधा बनेंगे एक, दू, तीन और चौते फंदे को slip करेंगे फिर अगले तीन फंदे हम सीधा बनेंगे और इस thread को ऐसे लपेटते जाएंगे और चौते फंदे को slip करेंगे तीन फंदा सीधा और चौते फंदे को slip करेंगे इसी तरह करते हुए पूरी line complete कर लेंगे तो देखिए फ्रंस हमने तीन फंदा सीधा बनते हुए और चौते फंदे को slip करते हुए पूरी line complete कर लिया अब last में तीन फंदा बचा है इसे हम सीधा बनेंगे अब देखिए अब किनारे की तरफ ये हमारे बटन हूल के फंदे आठ फंदे बचे हैं तो इसके लिए हमें दूसरा थ्रेड अटैच करना पड़ेगा तो हमने दूसरा थ्रेड अटैच कर लिया अब देखिए ये फंदा स्लिप करना है तो इसे स्लिप कर लेंगे और पांश फंदो को सीधा बुन लेंगे लास्ट के दो फंदे बचे हैं तो पहले फंदे को स्लिप करेंगे परल वाइस और लास्ट फंदे को सीधा बुन लेंगे अब रॉंग साइट से पहले फंदे को स्लिप करेंगे दूसरा slip किया हुआ फंदा इसे उल्टा बुनेंगे बीज के पांच फंदों को सीधा बुनेंगे उन अपनी ओर करेंगे और ये फंदा देखे इसे हमने slip किया था तो इसे उल्टा बुनेंगे अब यहां से हमारा design शुरू होता है तो पहले इन दोनों धागों को हम ऐसे क्रास कर लेंगे और अब secondary color के उनसे तीन फंदा जो हमारा secondary color का है उसे उल्टा बुनेंगे slip कि हुए फंदे को slip करेंगे और secondary color वाले तीन फंदे उल्टे बुनेंगे और ये जो हमारा thread है इसको लपेटते जाएंगे ताकि पीछे से भी सफाई आए तीन फंदे बुने हुए तीन फंदे उल्टे और slip किया हुए फंदा slip कर लेंगे बुने हुए तीन फंदे उल्टे बुनेंगे और slip किया हुए फंदा slip कर लेंगे इसी तरह करते हुए पूरी line कम्प्रीट कर लेंगे अब यहाँ देखिए फ्रेंट्स हमने डिजाइन के फंदों को बुन लिया अब हमें बटन पट्टी बुनना है तो पहले हमें बुनने से पहले दोनों ऐसे धागों को आपस में ऐसे क्रॉस कराना होगा तब ही यह आपस में बढ़ेंगे वरना दोनों हिसे अलग-अलग हो जाएंगे तो हमने ऐसे क्रॉस करा लिया अब हम बटन पट्टी के फंदा बुनेंगे तो पहला फंदा उल्टा पांच फंदे सीधे उन अपनी और फिर स्लिप किये हुए फंदे को उल्टा बुनेंगे और लास्ट फंदा इसे भी उल्टा बुनेगे अब हम सामने की तरफ से हैं तो बटन पट्टी हम बुन लेंगे इस फंदे को राइट साइड में हमेशा हमें स्लिप करना है अब देखिए अब सभी फंदो को design के सभी फंदो को हमें अपने primary color से सीधा बुनना है तो मैं पूरी line यहां तक सीधे बुनने लेती हूँ फिर आपको दिखाते हूँ देखिए friends हमने सभी फंदे सीधे बुनने अब इस फंदे को हमें slip करना है तो इसे slip कर लेंगे पांच फंदे को सीधा बुनेंगे इसे स्लिप करना है पर्ल वाइज और लास्ट फंदे को सीधा बुनेंगे रॉंग साइट से पहला फंदा स्लिप करेंगे दूसरे फंदे को उल्टा बुनेंगे बीच के पाश फंदों को सीधा बुनेंगे और देखिए उन अपने ओर ये स्लिप किया हुआ फंदा है तो इसे उल्टा बुनेंगे और डिजाइन के सभी फंदों को सीधा तेखिए फ्रंस बटन पट्टी के फंदे हमने बुन दिये हैं अब यहां से हमारा डिजाइन बनेगा हमेशा हम जब दूसरा कलर लगाएंगे तो दूनों को ऐसे क्रास ज़रूर करेंगे एक फंदा हम सीधा बुनेगे अगले फंदे को स्लिप करेंगे फिर तीन फंदा सीधा बुनेगे तो देखिए ये तीन फंदे जो secondary color से बुने गया थे तो बीच का फंदा हम slip करेंगे और देखिए ये slip किया हुआ फंदा था तो ये फंदा उसके दोनों side वाले फंदे ये तीन फंदे हम secondary color से सीधा बुनेंगे अब देखिए ये तीन फंदे बुने हुए तीन फंदे थे एक फंदा हमने इधर ले लिया बीच वाले फंदे को हम स्लिप करेंगे अब देखिए ये तीसरा फंदा है तो ये तीसरा फंदा ये स्लिप किया हुआ फंदा देखिए यह दिख रहा है यह slip किया हुआ फंदा तो यह फंदा और इसके side वाले यह 3 फंदे हमें सीधा बुनने हैं तो 3 फंदे हमने सीधा बुन लिए अब देखिए यह 3 फंदे जो secondary color के थे तो 1 फंदा इसके side में आ गया तो बीच वाले फंदे को हम slip कर लेंगे अब अगले 3 फंदे है यह slip किया हुआ फंदा और दोनो side के एक एक फंदे इन 3 फंदों को हम सीधा बुनने हैं हमारा यह slip किया हुआ फंदा है उसको और दोनों साइड वाले फंदों को हमें सीधा बुनना है और जो तीन फंदे बुने हुए थे तो बीच के फंदे को हमें slip करना है तो इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट करना है अब देखिए फ्रेंस तीन फंदा सीधा बु आज और जीच बुटन क्रवज करना है और जुए फंदों के थे फंदा क्र॥ो के बंगे सब्सक्राइवी तो बा सबन कल देखिए लेकिस तके बुंदा बुरूरे प्रसपहर लिए बुने हुए फंदे को उल्टा बुनते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे देखिए फ्रेंट्स हम सामने की तरफ हैं तो पहले हम बॉर्डर के फंदो को बुन लेंगे इस फंदे को जो हमारी लाइन जा रहे हैं इसे हमेशा हमेश स्लिप करना है सामने की तरफ से अपने प्राइमरी करके उनसे अब हमें सभी फंदो को सीधा बुनना है तो देखिए फ्रेंट्स हमने पूरी लाइन सीधी बुनी अब हमें इस फंदे को स्लिप करना है फिर पांच फंदों को सीधा बुनना है बर्डर के पांच फंदों को हमें सीधा बुनना है फिर सेकंड लास्ट को स्लिप करना है और लास्ट फंदे को सीधा बुननेना है फिर हम रांग साइड में हैं पहले फंदे को स्लिप करेंगे दूसरे फंदे को उल्टा बुनेंगे फिर बीच के पांच फंदो को सीधा उन अपने और ये स्लिप किया हुआ फंदा इसे उल्टा बुनेंगे और शेस फंदो को सीधा बुनेंगे और लास्ट में हम आठ फंदो पे बॉर्डर बनाएंगे तो देखिए फ्रांट्स यह खुबसूरत सा बिक डिजाइन बनके त्यार हुआ है इस समय इसकी लंबाई लगबग 10 इंच है और हमें 6 इंच तक बुनना है यानि कि सारे 4 इंच हमें और बुनना है इसी डिजाइन को हम आगे बढ़ाते हुए सारे 4 इंच तक हमें बुनना है और देखिए हमारा एक बटन होल बन गया है और बीच बीच में हम बटन होल बनाते जाएंगे हम 10 या 11 लाइन बनाने के बाद देखिए एक दो तीन चार पांस पांस धारिया बन गई है उल्टे फंदों की पांस धारिया है हम 10 या 11 धारी के बाद फिर बटन होल बनाएंगे तो 6 इंच बुनके मैं आपको दिखाते हूँ देखिए फ्रेंड्स बटन होल के बाद से 2, 4, 6, 8, 10 और 11 धारी कंप्लीट हो गया है यानि 22 लाइन बटन होल के बाद से 22 लाइन बुना जा चुका है और यह तेस्वा लाइन है तो अब हम यहाँ पे अपना बटन होल बनाएंगे दूसरा बटन होल बनाएंगे पहले सीदर लसा इतक करती है तो इसको हम नोर मित वाइस कर लेंगे बनानेंगे छुक बित्न को दो में ऺइए और फंदो को एक सालेंगे और बैक लूप से सीदर स्य हम यहाँ पे दो का एक है यह तक चीया और ऑर इसके पहले हमने जाले ऋदिए यानिए कि जित्ने फंदे थे वापस उतने फंदे हो गए अब एक फंदा सीधा और यह हम हमेशा स्लिप करते हैं तो इसको हम स्लिप करेंगे यह से पॉरल वाइस थिक करना है फिर हम अपने डिजाइन को आगे बढ़ाएंगे यानि की एक फंदा सीधा सेगंडरी कलर से एक फंदा slip करेंगे, फिर तीन फंदा सीधा तो हमने 11 धारी के complete होने के बाद 12 धारी में हमने ये buttonhole बनाया है अब हम हर 11 धारी धारी पूरे होने के बाद यानि 12 हमें में हम बटन होल बनाएंगे और अपने प्रैटर्न को आगे बढ़ाते हुए 6 इंच तक कम्प्रीट करेंगे तो देखिए फ्रैंज हमारा स्वेटर 6 इंच बनके त्यार हो गया है 88 फंदे बार्डर के हैं और बीच में 103 फंदे हैं अब हम इनको 3 पार्ट में डिवाइट करेंगे तो हम साइट साइड में 25 फंदे रखेंगे बार्डर को छोड़कर हम साइट साइड में 25 फंदे रखेंगे और बैक पार्ट में हम 53 फंदे रखेंगे तो ये कुछ इस तरह दिखेगा इस समय डिजाइन देखे तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा और चौदर चौदर डिजाइन पढ़ चुका है और अगर ये बार्डर के लाइन गिने तो दो, चार, छे, आठ, दस, बारा, चौदर, सोला, अठारा, बीस, बाइस, चौदिस, चबिस, अठाइस, तीस और इकतिस ये उल्टे फंदो की धारिया है तीन धारी के बाद हमने बटन होल बनाया और ग्यारा धारी हो जाने के बाद दूसरा बटन होल यानि दो बटन होल के बीच में ग्यारा धारिया है तो इस समय तीन बटन होल बन चुके है तो अब हम सिर्फ एक पार्ट को हम बनाएंगे अब इसको हम तीन हिस्सों में डिवाइट करना है तो एक पार्ट को हम बनाएंगे तो पहले फंदे को नीट वाइस लिप करेंगे, दूसरे फंदे को पर्ल वाइस लिप करेंगे, उसके बाद पांच फंदे हम सीधा बनाएंगे, और छटे फंदे को हम पर्ल वाइस लिप करेंगे, अगले 25 फंदो को हम सीधा बन लेंगे, अब हम यहीं से लोट जाएंगे, स अब ये बार्डर के फंदे हैं तो ये slip किया हुआ फंदा है इसे हम उल्टा बुनेंगे उन अपनी और करेंगे slip के हुए फंदे को इल्टा पुनेंगे और पाच फंदो को सीधा और last के दो फंदो को देखें ये slip किया हुए फंदा है इसे उल्टा पुनेंगे और last फंदा इसे भी उल्टा अब हम फिर सामने की तरफ है तो अपने border का पी पादर फंदा slip करना है एक फंदा स्लिप करेंगे तीन फंदा सीधा एक फंदा स्लिप करेंगे तीन फंदा सीधा एक फंदा स्लिप करेंगे तीन फंदे सीधा बुनने के बाद लास्ट में दो फंदे बच रहा है तो इसे भी हम सीधा बुनेंगे और अब रॉंग साइट से दो फंदो को सीधा बुनेंगे एक और दो फिर उन अपनी और करेंगे और इन तीन फंदो को उल्टा यानि अब हम अपना डिजाइन जो बन रहा है उसे कायम रखेंगे यह फ्रंट्स छे इंच के बाद हमारा यह पाश्वा लाइन है और यह छटा लाइन है इसमें हमें सबी फंदे पीछे से सीधा बुनना है तो हमने डिजाइन के सभी फंदे सीधे बुन लिए अब उन अपनी और करेंगे अब यह स्लिप किया हुआ फंदा है तो इसे उल्टा बुनेंगे उन दूसरी और बीच के पाश फंदे सीधे और लास्ट के 2 फंदे उल्टे तो हमने 6 इंच कंप्लीट होने के बाद 6 लाइन बुनाया है यहाँ द्यान दिजिएगा फ्रेंट्स चुकि यह जो ब्रिक बना है इसमें सामने से भी सीधा गया है और पीछे से भी सीधा तो ये उल्टे फंदे की धारी आ गई है डिजाइन में पांच फंदे हैं तो हमने लास्ट के दो फंदो को दूसरी साइड से भी सीधा गुना है क्योंकि हमें यहाँ पे दो फंदे उल्ट चाहे तो हमने देखिए छे इंच के बाद से छे लाइन कंप्लेट कर लिया है अब हम इस हिस्से को यहीं छोड़ेंगे अब मिडिल पार्ट को हम बुनेंगे अब यहाँ पे हम अपना दूसरा गोला लगाएंगे और सभी फंदो को हमें सीधा बुन लेना है ऐसे इसे लपेटते जाएंगे तो खुलने का डर नहीं रहेगा सभी फंदो को हमें सीधा बुनना है और इसे हम लपेटते जाएंगे बैक साइड में हमारे तिरपन फंदे हैं तो तिरपन फंदों को हम सीधा बुन लेंगे तो हमने तिरपन फंदों को सीधा बुन लिया अब हम यहीं से लौट जाएंगे और वापस सभी फंदों को सीधा बुन लेंगे अब हम यहाँ पे अपना secondary color attach कर देंगे तो design के मताबिक हमें design के मताबिक दो फंदों को सीधा बुनना है और तीन फंदों में से बीच वाले फंदे को हमें slip करना है तो यह बीच वाला फंदा इसे हम slip कर लेंगे अगला तीन फंदा हम सीधा बुनेंगे नेक्स्ट फंदा slip करेंगे फिर अगले तीन फंदे सीधे इसी तरह बुनते हुए पूरी लाइन कम्प्लेट कर लेंगे तो अब हम रॉंग साइड में हैं और लास्ट के दो फंदों को हम सीधा बुनेंगे ये दो फंदे जो हमारे हैं उने हम सीधा बुन लेंगे और फिर उन अपनी तरफ slip की हुए फंदे को slip करेंगे और फिर दिजाइन के फंदों को उल्टा बुने हुए फंदों को उल्टा बुनेंगे slip की हुए फंदे को slip करेंगे बुने हुए फंदे को उल्टा बुनते हुए हम लास्ट के दो फंदो के पास पहुंचेंगे अब देखिए फ्रेंट्स लास्ट के दो फंदे बचे हैं तो उन दूसरी ओर करेंगे और इन दो फंदो को हम सीधा बुनेंगे अब फिर हम हमने चार लाइन कम्प्लीट कर लिया अब फिर हम अपने प्राइमरी कलर के उन से सब भी फंदों को सीधा बुनेंगे और रॉंग साइट से सब भी फंदों को सीधा ही बुन लेंगे इस तरह हम बैक पार्ट के भी छे लाइन कम्प्लीट कर ले रहे हैं तो देखिए फ्रेंट्स, बैक पोश्चन में हमने 6 लाइन कम्प्लीट कर लिया, 6 इंच के बाद से 6 लाइन कम्प्लीट कर लिया, अब इसी तरह हम सेकेंड फ्रॉंट में भी ऐसे ही बनाएंगे, यहाँ पे हम अपना प्राइमरी कलर अटैच करेंगे, सभी फंदो को सीधा बनेंगे, और डिजाइन बार्डर जैसे हम बनते हैं वैसे बनेंगे, और लोटते समय बार्डर बनाने के बाद सभी फंदो को सीधा ही बनेंगे, फिर सेकेंडरी कलर अटैच करेंगे, और डिजाइन को अपना बनाते हुए आगे बढ़ेंगे, और लोटते समय बस हमें ल लास्ट के दोफंदों को सीधा बुनना है, यहां पे लास्ट के दोफंदों को सीधा बुनना है, सामने से हम सीधा बुनेंगे और पीछे से भी हम सीधा बुनेंगे तो दोफंदे हमारे उल्टे आ जाएंगे, तो तीनों पलों में 6-6 लाइन कम्प्लीट कर लिया है, वीडि आस्वार वादिन.